A very good evening to all of you. सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का द हिंदू का सेकंड Editorial पढ़ेंगे, डिसीज एंड द क्योर इसका टाइटल है। यह आर्टिकल लिखा हुआ है चाइना की जीरो कोविड पॉलिसी पे। एक भी केस जो है कोविड का नहीं होना चाहिए, सब कोविड केसेस को चाइना हॉस्पिटलाइज करता है। तो इस पॉलिसी के क्या फ़ायदे और नुकसान चाइना को झेलने पड़े। इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, ये आपका क्विज है आज का। अब जो आप सीखोगे अगले आधे घंटे में, इस क्विज पे आपको अप्लाई करना है। सारे कॉन्सेप्ट इसमें आ गए, ग्रामर, वोकेबलरी, है ना, हर चीज़। क्लास के लास्ट में क्विज का मैं सोल्यूशन करवाऊंगा, बहुत ही प्यारा क्विज है। अभी चलो शुरू करते हैं, आइए कुछ नया सीखते हैं। चलिए, कह रहा है डिसीज एंड द क्योर। देखिए, डिसीज का मतलब होता है बीमारी, मर्ज, और क्योर का मतलब होता है उसका इलाज, यानी कि हीलिंग। कह रहा है बीमारी और उसका इलाज। और बात किसकी कर रहा है? बात कर रहा है on China zero Covid strategy की। चाइना की उस स्ट्रेटजी की बात हो रही है, पॉलिसी की बात हो रही है, जहां पे जीरो कोविड को जोर दिया जाता है। एक भी कोविड का पेशेंट घर पे नहीं रहेगा, उसको आइसोलेट होना पड़ेगा। कह रहा है डिसीज एंड क्योर, बीमारी और उसका जो इलाज है उस पर आपको फिर से गौर करना है। चाइना की बात कर रहा है। डिसीज के अच्छे अच्छे सिनोनिम्स हैं, मैंने लिखे नहीं हैं, जैसे कि एलमेंट, स्कर्ज, और क्योर को बोलते हैं हीलिंग या ट्रीटमेंट। चलिए एक वन वर्ड है, यहीं पूछ लेता हूँ, सबको आना चाहिए। सब मर्जों के इलाज को, सब बीमारियों के इलाज को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ठीक है, बहुत ही सिंपल सा वर्ड है। सब मर्जों की एक दवा, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? क्योर वर्ड का एक वन वर्ड है, जरूर से सब कमेंट्स में पोस्ट करो। आ जाओ इसके टाइटल पैराग्राफ पे। कह रहा है China should reconsider its zero covid strategy and follow science while opening up. कह रहा है चाइना को रिकंसीडर करना पड़ेगा, रीथिंक करना पड़ेगा, रिव्यू करना पड़ेगा, रीइवैल्यूएट करना पड़ेगा, पुनर्विचार करना पड़ेगा चाइना को। और किस पे भाई? इसकी जीरो कोविड स्ट्रेटजी पे। और कह रहा है इसी चाइना को फॉलो भी करना चाहिए, शुड फॉलो, और किसको? साइंस को, यानी विज्ञान को, जब ये ओपन अप करे, जब ये लॉकडाउन को हटाए। तो लॉकडाउन उसका उल्टा होता है ओपन अप, है ना। लॉकडाउन या क्लोज डाउन सब कुछ बंद कर देना, ओपन अप सब कुछ खोल देना। आगे बात समझ में, अपनी स्ट्रेटजी को फिर से देखे और साइंस को फॉलो करे जब भी ओपन अप करता हो। चाइना आपका सब्जेक्ट है, इसकी दो वर्ब्स हैं, शुड रिकंसीडर और शुड फॉलो। ओपनिंग अप यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन है, जैसे watching TV we were having dinner, TV देखते हुए हम खाना खा रहे थे। तो वॉचिंग यहाँ पे साइमल्टेनियस एक्शन को बताने वाला पीपीएसए बन जाता है। और याद रखें इससे पहले वाइल लगा सकते हैं, जरूरी नहीं है लेकिन लगाया जा सकता है, जैसे इस केस में भी लगा हुआ है वाइल ओपनिंग अप।
चलिए अब फटाफट से इस आर्टिकल की वोकैब पर नजर डालेंगे ताकि इसको स्मूथली पढ़ते जाएं। उसी के साथ ऐड करना चाहूँगा कि आप में से जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट्स हैं, एक साल से, दो साल से, तीन साल से या चार साल से भी प्रिपरेशन कर रहे हो, लेकिन गाइडेंस नहीं मिलने की वजह से, सही रास्ता पता ना होने की वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, या फिर आपने अभी भी तैयारी शुरू की है और आप चाहते हो फर्स्ट अटेम्प्ट में किसी अच्छे टीचर की गाइडेंस में अपने एग्जाम को क्रैक करूं, आप फ़ायदा ले सकते हैं अनअकैडमी के क्वालिटी कोर्सेज का। इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में जाएं, यहाँ पे मिलेंगे आपको लिंक्स, अपने एग्जाम को चूज़ करें। फॉर एग्जाम्पल आप क्लिक करते हैं बैंकिंग पे और यहाँ से आप अवेल कर सकते हैं बैंकिंग का आइकॉनिक कोर्स, जिसमें बैंकिंग के सभी एग्जाम्स, क्लरिकल और पीओ, प्रीलिम्स और मेंस, सबका सब एक सिंगल पैकेज में कवर्ड है। पूरा कोर्स लाइव है, लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव ही डाउट सॉल्विंग मिलेगी टीचर से, ताकि पर्सनल अटेंशन आपको मिल सके, अपने आप को आप इंप्रूव कर सकें। क्लिक करें आइकॉनिक पे और यहाँ से आप अवेल कर सकते हैं बारह या चौबीस महीने का बैंकिंग कोर्स। अगर आपके पास टाइम है then go for two year course. और जो प्राइसेस आप देख रहे हो हालांकि अफोर्डेबल हैं, इन पे भी एडिशनल डिस्काउंट है अगर आप यूज़ करते हैं कोड वाई टी टेन। जैसे इस कोड को अप्लाई करेंगे आपको टेन परसेंट एडिशनल ऑफ मिलेगा। बैंकिंग कोर्स के प्राइसेस में हाइक आने वाला है, उससे पहले फायदा ले सकते हैं। कोड को इस्तेमाल करना ना भूलें वाई टी टेन। आ जाओ, अपनी वोकैब शीट है, नए पुराने सारे वर्ड्स इसी में मिलेंगे, रोज अपडेट होती है। टेलीग्राम ग्रुप से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। इस वोकैब शीट में आपका मोटा मोटा वोकैब का पोर्शन हर एग्जाम के लिए कवर हो जाएगा। चलो, टेलीग्राम ग्रुप इसी चैनल के फर्स्ट कमेंट में इसी वीडियो के नीचे। कह रहा है डिलेमा, फर्स्ट वर्ड पुराना वर्ड है, बहुत बार कर चुके हैं। फिर एक वर्ड है रिगरस, ये भी बहुत बार हो चुका है, आज फिर से आएगा। क्लैमिटी, ये भी आप जानते हैं वर्ड को, डिजास्टर को बोलते हैं। डिफिडेंस, इसका मतलब होता है लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस, अपने ऊपर आत्मविश्वास ना होना या हेजिटेशन होना, झिझक होना। तो ये वर्ड भी आज फिर से आप देखने वाले हैं। लास्ट वर्ड है रिपरकशन, ये एक नया वर्ड है, इसको आज डिटेल में देखेंगे। चलिए, डिलेमा को हिंदी में बोलते हैं धर्म संकट, अ डिफिकल्ट सिचुएशन। इसको प्रिडिकामेंट, क्वांट्री, बाइंड या हॉब्सन चॉइस भी बोलते हैं। एक एक वर्ड डिटेल में कर चुके हैं सारे के सारे, याद है ना आपको? Predicament, quandary, bind, Hobson choice, यानी कि डिलेमा, यानी कि धर्म संकट। At the start of the wave of the second wave of the pandemic, the nation was in a dilemma over the necessity of lockdowns. Second wave की शुरुआत में पूरा देश एक धर्म संकट में था और किस चीज़ के ऊपर? लॉकडाउन्स की जरूरत के ऊपर। कुछ कुछ एक लोगों को लगता था कि लगाने चाहिए लॉकडाउन, कुछ को लगता था नहीं लगाने चाहिए, धर्म संकट था। अब देखो, वॉज इन अ डिलेमा, इसकी जगह वॉज इन ए क्वांट्री या वॉज इन अ बाइंड भी आ सकता है। तो आज इन अ बाइंड नाम के फ्रेज को आप आर्टिकल में देखेंगे, धर्म संकट का ही सिनोनिम है, ठीक है ना। ये बाइंड देख रहे हो ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट पे, रिगरस। रिगरस मतलब जिसमें रिगर हो। रिगर का मतलब होता है स्ट्रिक्टनेस। हर चीज रिगरस है जो बड़ी स्ट्रिक्ट हो, बर्डनसम हो, कोई ऐसा काम हो जो बिल्कुल शेड्यूल से होता हो, बड़ा ही बोझिल करने वाला हो, रिगरस कहलाएगा। अगर आप मेहनत करते हो, सुबह पाँच बजे उठते हो, रात को दस बजे सोते हो, टाइम से उठते हो, टाइम से सोते हो, टाइम वेस्ट नहीं करते हो, तो मैं बोल सकता हूँ या कोई भी बोल सकता है, आप एक रिगरस पढ़ाई का शेड्यूल फॉलो कर रहे हैं। आई बात समझ में? स्ट्रिक्ट और बर्डनसम।
Army schools are known for their rigorous discipline. सैनिक स्कूल जाने जाते हैं अपने कड़े डिसिप्लिन के लिए, रिगरस डिसिप्लिन के लिए। अब जो रिगरस वर्ड है इसके सिनोनिम्स हैं स्ट्रिंजेंट, रिजिड, हार्श और स्टर्न। आज आप स्ट्रिंजेंट नाम के वर्ड को आर्टिकल में देखने वाले हैं, ठीक है। अगला वर्ड है क्लैमिटी। क्लैमिटी का मतलब होता है प्राकृतिक आपदा, डिजास्टर। इसको कैटास्ट्रोफी, कैटाक्लिज्म और ट्रेजेडी भी बोलते हैं, है ना। The government has created a special fund to deal with natural calamities. सरकार ने एक स्पेशल फंड बनाया है निपटने के लिए प्राकृतिक आपदाओं से, डिजास्टर्स से। क्लैमिटी की एडजेक्टिव फॉर्म होती है क्लैमिटस, लेकिन अगर डिजास्टर की, इसके सिनोनिम की, डिजास्टर की एडजेक्टिव फॉर्म बनाऊं तो वो बनेगी डिजास्ट्रस। डिजास्ट्रस लिख देता हूं मैं, डिजास्ट्रस। तो सर ये जो डिजास्ट्रस नाम का वर्ड है, क्लैमिटस, डिजास्ट्रस, इसको आज आप आर्टिकल में देखेंगे, तबाही भरा डिजास्ट्रस, ठीक है ना। एक वर्ड है डिफिडेंस, बताया था मैंने आपको, लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस, किसी चीज़ के लिए झिझक, reluctance, unwillingness, hesitancy. Diffidence in taking the required action can spoil your life. सही एक्शन को, रिक्वायर्ड एक्शन को लेने में जो डिफिडेंस है, जो लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस है, जो हिचक है, वो आपकी ज़िंदगी को स्पॉइल कर सकती है। सही वक्त पे सही डिसीजन लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो डिफिडेंस का जो सिनोनिम है हेजिटेंसी, इसको आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं। आगे बात समझ में। लास्ट वर्ड है रिपरकशन, बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसकी स्पेलिंग पे खास ध्यान दें। रिपर, रिपरकशन, ठीक है, रिपरकशन क्या मतलब होता है उसका? दुष्परिणाम, बैड कॉन्सिक्वेंसेस, किसी चीज़ के बैड रिजल्ट्स। इसको implication, side effects, fall out या रेमिफिकेशन भी बोलते हैं। लिखा नहीं है, अब लिख देता हूं, ठीक है। तो रिपरकशन नाम का वर्ड आज आप आर्टिकल में देखेंगे दुष्परिणाम के लिए। Covid nineteen lockdowns have brought in severe economic repercussions for Sri Lanka. Covid nineteen के जो लॉकडाउन थे वो लेकर के आए हैं, ब्रॉट इन करके लाए हैं बहुत ही बड़े आर्थिक दुष्परिणामों को, बैड कॉन्सिक्वेंसेस को, रिपरकशंस को श्रीलंका के लिए। अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं, चार पांच डिटेल में आपने देख लिए हैं। क्लास में जो लोग रेगुलर हैं, वोकैबुलरी की समस्या आपकी दूर हो जानी चाहिए। शीट को डाउनलोड करो और रोज़ थोड़े थोड़े पाँच पाँच वर्ड्स को रिवाइज किया करो, ठीक है। चलो समरी दे दें आपको आर्टिकल की किस बारे में लिखा हुआ, फिर शुरू करना है इसको। समरी सीधी सी है, चाइना की है जीरो कोविड पॉलिसी। इस पॉलिसी की वजह से क्या होता है, चाइनीज लोगों के मन में कोविड को लेकर के और वैक्सीन को लेकर के, दोनों को लेकर के मन में जो है उनके बड़ा डर है। कुछ लोग ऐसे हैं चाइना में जो आज भी वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं, और सारा रीजन इसके पीछे क्या है, जीरो कोविड पॉलिसी और बहुत ही स्ट्रिक्ट लॉकडाउन्स। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि चाइना को अपनी जीरो कोविड स्ट्रेटजी पे फिर से ध्यान देना होगा, क्योंकि ये स्ट्रेटजी शुरू में तो बड़ी सक्सेसफुल हुई थी, है ना, फर्स्ट वेव में, सेकंड वेव में, लेकिन चाइनीज सिटीजन्स वैक्सीन ना लगवा पाने की वजह से आज उनके ऊपर सबसे ज़्यादा खतरा है कोविड नाइन्टीन का। तो अब शायद तीसरी वेव, चौथी, पांचवी वेव में ये जीरो कोविड पॉलिसी चाइना को परेशान कर सकती है।
तो चाइना का धर्म संकट बताएगा कि इतनी अच्छी पॉलिसी जिसके चाइना इतने गुण गाता आ रहा है, कैसे चाइना उस पॉलिसी को अब रिकंसीडर कर पाएगा, है ना। चाइना की धर्म संकट को बताया गया है। शुरू करेंगे आर्टिकल को। टोन है आज की सजेस्टिंग, सजेस्ट कर रहा है चाइना को क्या करना चाहिए। शुरू करें। अच्छा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट्स अपनी ऐप को जरूर डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, your English tutor. First comment में इसका लिंक डाल रहा हूँ। आपको यहाँ पे अफोर्डेबल प्राइसेस में अच्छे और बेहतरीन कोर्सेज मिलते हैं। डिस्क्रिप्टिव का, बैंकिंग का, एसएससी का, सभी कोर्स मैं खुद बनाता हूँ। फ़ायदा आप इनका ऐप पे जा करके ले सकते हो। चलिए, कह रहा है for the past two weeks China has lockdown Shanghai its financial centre. सबसे पहले बता रहा है हुआ क्या। कह रहा है पिछले दो हफ्तों से चाइना लॉकडाउन कर चुका है, चाइना बंद कर चुका है शंघाई को। और क्या है, शंघाई इसका फाइनेंशियल सेंटर है, इसकी आर्थिक राजधानी है। जैसे इंडिया की मुंबई है, वैसे चाइना की शंघाई है। आई बात समझ में। चाइना आपका सब्जेक्ट है, हैज लॉक्ड डाउन इसकी वर्ब है। लॉकडाउन करना आप जानते हो अच्छे से, अपने देश में तो बड़ा मशहूर है मोदी जी का लॉकडाउन, ये वही लॉकडाउन है ना। आ, फोर क्यों लगाया गया? क्योंकि टाइम ड्यूरेशन दी गई है पास्ट टू वीक्स। मान लीजिए पॉइंट ऑफ टाइम दिया होता, मान लीजिए लिखा होता एक अप्रैल से, तो हम यहाँ लिखते सिंस, सिंस फर्स्ट अप्रैल। शुरुआत दी गई हो किसी पॉइंट की तो सिंस, अगर पूरी ड्यूरेशन दी गई हो हफ्ते, घंटे, महीने, साल, तो फॉर। चलिए, आ, एक कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, थोड़ा पहले अपने फ्लो बनाते हैं फिर उस कॉन्सेप्ट पे आएंगे, ठीक है। ये इट्स वाला कॉन्सेप्ट आगे बढ़ो। पहले कह रहा many of its 26 million residents confined to their apartments have complained of acute food shortages. कह रहा है इसके 26 मिलियन रेसिडेंट्स में से मैनी, इसके ढाई करोड़, 26 मिलियन मतलब 2 करोड़ 60 लाख, और कहाँ के? शंघाई के। कह रहे हैं शंघाई के ढाई करोड़ में से ज़्यादातर रेसिडेंट्स जो हैं, और कौन है भैया, जो कन्फाइंड टू हैं, जो सीमित हैं, जो बंधे हुए हैं, जो बंद कर दिए गए हैं अपने अपार्टमेंट्स में। कह रहा है उन्होंने कंप्लेन ऑफ किया है, उन्होंने शिकायत दर्ज की है एक्सट्रीम यानी कि एक्यूट फूड की शॉर्टेज की, खान की, खाने की कमी की। तो सबसे बड़ी दिक्कत इनको ये आ रही है, घरों में फंसे हुए हैं, बाहर निकल नहीं सकते, खाने को कुछ है नहीं। मैंने की वो है have complaint of. Confined to का मतलब होता है रिस्ट्रिक्टेड टू होना, लिमिटेड टू होना, है ना। किसी जगह में आपको बंद कर दे तो आप वहीं तक कन्फाइंड टू हो जाएंगे। एक्यूट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, एक्सट्रीम, शार्प। एक्यूट पेन हो रहा है तो आपको बहुत पेन हो रहा है, एक्यूट शॉर्टेज है तो किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा कमी है। चलो अब आगे बढ़ने से पहले तीन कॉन्सेप्ट्स है, फटाफट देख लेते हैं। पहला कॉन्सेप्ट इट्स वाला, बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। देखो अगर आप ऐसे लिख रहे हो सेंटेंस को, Ritika's house is near the supermarket, इसका मतलब है रितिका का घर मार्केट के, सुपरमार्केट के नज़दीक है। रितिका अपोस्ट्रोफी एस का मतलब है रितिका का, है ना। राम्स मतलब राम का, श्याम्स मतलब श्याम का। वैसे ही द बाइक या bikes fuel tank was empty, अगर आप यहाँ पे बाइक्स लिखते हैं तो ये बन जाएगा बाइक का, ठीक है, बाइक का। हालांकि ऐसी चीज़ों का पजेसिव नहीं बनता है जो ह्यूमंस ना हो, फिर भी अगर आप बनाना चाह रहे हो तो बना सकते हो। लेकिन अगर बाइक के लिए आप इट नाम के प्रोनाउन को यूज़ करें, कौन से प्रोनाउन को, इट नाम के, तो अगर आप उस प्रोनाउन का पजेसिव बनाएंगे तो आप कुछ ऐसे बनाएंगे, Its fuel tank was empty. लेकिन दिक्कत ये है इट का पजेसिव इट्स नहीं होता अपोस्ट्रोफी के साथ। इट्स का मतलब होता है अपोस्ट्रोफी वाले का इट इज, इट वॉज या इट हैज। अगर आपको इट का पजेसिव बनाना है, बाइक के लिए इट को यूज करना है और पजेसिव बनाना है, तो रितिका की तरह जो अपोस्ट्रोफी यहाँ लगाया है ना, यहाँ पे नहीं लगेगा। आगे बात समझ में? आपको लिखना है its fuel tank was empty. अगर आप ऐसे इट अपोस्ट्रोफी एस लिख रहे हो तो इसका मतलब है इट इज या इट वॉज या इट हैज। जैसे इट्स अ गुड डे, इसका मतलब है it is a good day. It's gone का मतलब है इट इज गॉन या it has, it has gone. आगे बात समझ में? इट्स और इट्स में ये डिफरेंस होता है। चलो कॉन्सेप्ट नंबर दो, कंप्लेन वर्ब अपने बाद में तीन टाइप की प्रीपोजिशन लेती है, ऑफ लेती है, अगेंस्ट लेती है और टू लेती है। मैंने कॉन्सेप्ट आपके सामने लिख दिया है, बहुत ही आसान है। जिस चीज़ की आप कंप्लेन करो, जैसे आपको दर्द हो रहा है, आप डॉक्टर के पास गए दर्द की कंप्लेन लेके, तो you are complaining of a pain in your leg, in your abdomen. आगे बात समझ में? जिस रीजन की कंप्लेन करो उसके साथ में ऑफ लगा के उस रीजन को बताओ। जैसे ये लोग कंप्लेन कर रहे हैं फूड की शॉर्टेज की, तो कंप्लेंट ऑफ फूड शॉर्टेज। अच्छा, किसी आदमी के खिलाफ कंप्लेन करो तब लगाओ कंप्लेंट अगेंस्ट, जैसे I can complaint against you. अच्छा, अगर जिसको कंप्लेन कर रहे हो, सामने वाले को, जिसके सामने कंप्लेन दर्ज कर रहे हो, उसके लिए लगाएं to. I will complain to the police, मैं पुलिस को कंप्लेन कर दूंगा। आगे बात समझ में? ऑफ मतलब किस बारे में कंप्लेन करूंगा, अगेंस्ट मतलब किस इंसान के खिलाफ कंप्लेन करूंगा, to against complain plus two का मतलब किस इंसान के सामने अपनी कंप्लेन को दर्ज करूंगा। तीन प्रपोजिशन है कंप्लेन के साथ, ध्यान रखें। चलो तीसरा कॉन्सेप्ट भी देख लेते हैं, बहुत ही कूल कॉन्सेप्ट है ये भी। मैनी और मच के बीच का डिफरेंस। देखिए मैनी यूज होगा काउंटेबल नाउन्स के साथ में, ठीक है, और मच यूज होगा अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ में। मैनी और मच की वर्ब जो है ना, ये मैनी और मच खुद डिसाइड नहीं करेंगे, वो नाउन डिसाइड करेगा जो कि इनके साथ में आया है। जैसे मैनी या much of the cars was या were parked on the roads, बहुत सारी कारें जो है रोड पे पार्कड थी। आपको क्या देखना है, मैनी या मच के साथ में कौन सा नाउन आया है। नाउन तो काउंटेबल है, अगर काउंटेबल नाउन है तो आप यहाँ पे मैनी को यूज करेंगे, मच को यूज नहीं करेंगे। वैसे ही सेकंड केस में मैनी या much of his wealth has या have come from his father, उसकी ज़्यादातर वेल्थ जो है उसके पापा से आई है। वेल्थ को काउंट नहीं किया जा सकता, एक वेल्थ, दो वेल्थ, तीन वेल्थ, ऐसा नहीं होता। वेल्थ का मतलब है पूंजी, इसको काउंट नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे आएगा मच। तीसरे केस में मैनी या much of the bread is, is या आर रोटन या स्पॉइल्ड, ज़्यादातर जो ब्रेड है वो रोटन है या स्पॉइल्ड है, है ना। स्पॉइल्ड या स्पॉइल्ड का मतलब है खराब हुई हुई। ब्रेड को भी काउंट नहीं कर सकते हो, आप ऑलरेडी जानते हो, bread, equipment, paper, news, advice, equip, है ना, सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो काउंट नहीं होते। अनकाउंटेबल नाउन देखा, आपको यूज कर लेना है किसको सर, मच को। तो पहला कॉन्सेप्ट तो ये है, आपको नाउन के हिसाब से मैनी या मच में से एक को चूज करना है। अब देखो जैसा नाउन हो वैसे ही वर्ब को चूज कर लो। कार्स के लिए आएगा वर, वेल्थ सिंगुलर है, अनकाउंटेबल है, वर्ब आएगी सिंगुलर। ब्रेड भी अनकाउंटेबल है, वर्ब आएगी इज। बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। आज के क्विज में तीनों ही कॉन्सेप्ट यूज होंगे। फटाफट से एक क्वेश्चन आपके सामने थ्रो कर रहा हूँ। मैनी तो आपने सीख लिया, मैनी अ जो मैंने आपको कई बार करवाया है, फर्स्ट सेंटेंस को मैनी अ में चेंज करके दिखाओ, ठीक है। एडवांस कॉन्सेप्ट है, मेरे ख्याल से आधे लोगों को आता होगा। मैनी अ में फर्स्ट सेंटेंस को चेंज करके आपको दिखाना है सही वर्ब के साथ। डालो कमेंट्स में जिन लोगों को आता है। चलो आगे आ जाओ, अब अपने फ्लो में पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट शुरू में ही थे, है ना। कह रहा the government has struggled to supply every household with daily necessities with the supply chain paralysed by China's stringent measures under which every COVID-19 case, even if asymptomatic, is confined in government run quarantine facilities. कह रहा है गवर्नमेंट स्ट्रगल कर चुकी है सप्लाई करने में हर परिवार को, हर हाउस होल्ड को, और किस चीज़ से, डेली नेसेसिटीज़ के साथ। डेली नेसेसिटी मतलब रोज़मर्रा की ज़रूरतें, ये भी चीज़ें जो सरकार नहीं दे पा रही है हर घर को। और कैसे ये काम हो रहा है सप्लाई चेन के पैरालाइज हो जाने के साथ ही, with the supply chain paralysed. और किसके द्वारा, इसको कैसे पैरालाइज हुआ है? ये हुआ है चाइना के स्ट्रिंजेंट मेजर्स की वजह से, कड़े कदमों की वजह से, जिनके अंडर में, अंडर विच हर कोविड नाइन्टीन केस जो है, अगर यहाँ तक कि वो एसिम्टोमेटिक भी हो, उसको कोई भी सिम्टम ना भी हो, वो कन्फाइन होगा सरकार के द्वारा चलाई जा रही गवर्नमेंट रन क्वारंटीन फैसिलिटीज़ के अंदर। तो ऐसा हो रहा है, सप्लाई चेन सारी की सारी ठप पड़ गई है क्योंकि हर केस को चाइना कंपल्सरीली सरकारी फैसिलिटी में एडमिट करवाता है। घर पे नहीं रह सकते अगर आपको कोविड है तो। एवरी कोविड केस की वो है इज कन्फाइंड। पैरालाइज्ड का मतलब होता है, समझ गए ना, लकवा मार जाना। गवर्नमेंट की वो है हैज स्ट्रगल्ड। हाउस होल्ड का मतलब होता है परिवार, है ना। सप्लाई समवन विद समथिंग, ये, ये स्ट्रक्चर है छोटी सी। Supply every household with daily necessities, supply someone with something. Stringent का मतलब होता है हार्श, स्टर्न, रिगरस, जानते हैं ना वर्ड को। एसिम्टोमेटिक का मतलब होता है जिसमें सिम्टम्स ना हो, इसमें आगे रूट लगा हुआ है ए। एसिम्टोमेटिक मतलब बिना सिम्टम्स का। वैसे एक वर्ड होता है एथिस्ट, एथिस्ट का मतलब होता है जो थीस्ट ना हो, जो भगवान में विश्वास ना करता हो। वैसे ही ए पॉलिटिकल, जो बिल्कुल भी पॉलिटिकल ना हो, राजनीतिक तौर पे अनबायस्ड हो, ए पॉलिटिकल। तो ए लगा करके आप बहुत सारे वर्ड्स बना सकते हैं, एंटोनिम्स, है ना, उनके एंटोनिम बन जाते हैं। कह रहे food shortages are not the only problem. कह रहे खाने की कमी जो है ना, या कमियां जो हैं, यही अकेली प्रॉब्लम नहीं है। और क्या प्रॉब्लम्स है? कह रहे many have said they are running out of medicines. बहुत सारे लोग ऐसा भी कह चुके हैं कि वे रन आउट ऑफ हो रहे हैं, उनके पास ख़त्म हो रही है मेडिसिन्स। रन आउट ऑफ मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे आज, इसका मतलब होता है कोई चीज़ आपके पास ख़त्म हो जाए। We are running out of time, हमारे पास वक्त ख़त्म होता जा रहा है। आ रही बात समझ में? We are running out of water, हमारे पास पानी ख़त्म होता जा रहा है। वैसे ही लोगों के पास दवाएं यानी मेडिसिन ख़त्म हो रही हैं।
मैनी की वर्ब है हैव सेड, दे की वर्ब है आर रनिंग आउट ऑफ। यहाँ पे मैनी खुद ही प्रोनाउन बना हुआ है, यहाँ पे इसके बाद में मैनी ऑफ पीपल ऐसा भी लिख सकते थे, लोग ही बोलेंगे ना ये बात, तो मैनी ऑफ पीपल इसी हिसाब से वर्ब भी प्लूरल लगी हुई है। कह रहा है children who tested positive have been separated from their parents. बच्चे जो कि टेस्ट हुए हैं पॉजिटिव, टेस्ट पॉजिटिव होने का मतलब है रिजल्ट पॉजिटिव आना कोविड का। वो बच्चे जिनका रिजल्ट पॉजिटिव आया है वो भी सेपरेट फॉर्म कर दिए गए हैं पैसिव वॉइस में, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में अपने माँ बाप से। हैव बीन प्लस में वर्ब की third form, have been separated form. आ गया समझ में? चिल्ड्रन की वर्ब ये हो गई have been separated form, who की वर्ब हो गई टेस्टेड। और आगे बढ़ो, द कह रहा है the crisis has now ignited a debate on whether this strategy that enabled China to avoid a major second wave still remains relevant when much of the rest of the world has returned to some form of normalcy thanks to vaccines. कह रहा है ये जो क्राइसिस है इसने इग्नाइट कर दिया है, चाइना में जो तूफान आया ना, जो डिबैकल आया है, जो बड़ा डिजास्टर आया है, इसने जगा दिया है, इग्नाइट कर दिया है, प्रोवोक कर दिया है। और किसको? एक बहस को, डिबेट को। और किस चीज़ के ऊपर? वेदर हाँ या ना, ये जो स्ट्रेटजी है, दिस स्ट्रेटजी जिसने इनेबल किया था, चाइना को ताकत दी थी, और क्या करने में, अवॉइड करने में एक बड़ी सेकेंड वेव को। कह रहा है ये स्ट्रेटजी अभी भी रिमेन्स बनी हुई है या नहीं बनी हुई, रेलेवेंट यानी कि अप्रोप्रिएट। और कब? जब ज़्यादातर जो बाकी की दुनिया है, much of the rest of the world है, बाकी की दुनिया है, वो रिटर्न कर चुकी है किसी ना किसी रूप में नॉर्मलसी की तरफ, सामान्य हालातों की तरफ। और कैसे पहुंची है भाई? थैंक्स टू वैक्सीन्स, वैक्सीन्स की वजह से। थैंक्स टू का मतलब होता है बिकॉज ऑफ, यानी किसी की वजह से। तो अब डिबेट चाइना में यही हो रही है कि कितना सही है ये जीरो वैक्सीन पॉलिसी। बाकी दुनिया में तो बिना ऐसी पॉलिसी के भी सब चीज़ें नॉर्मल हैं, है ना, तो चाइना में भी इस पॉलिसी के बावजूद भी वहाँ पे ऐसा क्राइसिस क्यों है? क्राइसिस की वर्ब है हैज़ नाउ इग्नाइटेड, स्ट्रेटजी की वर्ब है रिमेन्स, दैट की वर्ब है enabled, much of the world की वर्ब है हैज़ रिटर्न्ड। अगेन वर्ल्ड को काउंट नहीं कर सकते हैं, वर्ल्ड का मतलब है हमारी दुनिया, हमारी दुनिया के ज़्यादातर वर्ल्ड जो हिस्से की बात हो रही है, तो इसलिए मच को लगाया गया है। अगर यहाँ पे कुछ काउंट करने वाली चीज़ होती तो मैनी को लगा देते। आ रही बात समझ में? वर्ड अनकाउंटेबल है, इसीलिए वर्ड की वर्ब भी हैज़ रिटर्न्ड है, much of the world has returned. Normalcy मतलब नॉर्मल हालात, नॉर्मल कंडीशंस। थैंक्स टू का मतलब होता है बिकॉज ऑफ, है ना, बिकॉज ऑफ, इसको ऑन अकाउंट ऑफ भी बोलते हैं। यहाँ पे ऐसा भी लिख सकते थे ऑन अकाउंट ऑफ वैक्सीन्स या बिकॉज ऑफ वैक्सीन्स।
चलिए, कह रहा है China is the only country still closed off from the rest of the world. कह रहा है चाइना अकेला ऐसा देश है जो अभी भी कटा हुआ है, छटा हुआ है, क्लोज्ड ऑफ है सारी दुनिया से बाकी की। तो चाइना ने अभी भी इंटरनेशनल ट्रैवल को मेरे ख्याल से जैसा लिखा हुआ उसके हिसाब से अभी तक ओपन नहीं किया। चाइना कटा हुआ है दुनिया से। चाइना की वर्ब होगी यहाँ पे इज। चलो, पहला पैराग्राफ बहुत सिंपल था। अब देखो इस पॉलिसी को अच्छे से एनालाइज करेगा। सेकंड पैराग्राफ कह रहा है signs are Beijing has no intention of changing course. कह रहा है साइंस हमारे पास यही हैं, हमारे पास निशान यही है कि जो बीजिंग है, चाइना है, उसका कोई इरादा नहीं है बदल देने का अपने कोर्स को, अभी तक के रास्ते को। कोर्स का मतलब होता है पाथ, वे, टैक, है ना। साइंस की वर्ब है आर, बीजिंग की वर्ब है हैज। बीच में दैट जो है हिडन है। Signs are that Beijing has no intention. आई बात समझ में? इस तरह से लिखा हुआ है सेंटेंस, बीच में दैट हिडन है। कह रहा the official Xinhua news agency on Sunday rebutted criticism over the policy, saying a dynamic zero COVID approach remains crucial and the repercussions of lowering the guard could be disastrous for 1.4 billion people, including 267 million aged 60 or above. कह रहे जो ऑफिशियल शिन्हुआ न्यूज एजेंसी है चाइना की, संडे को इसने रिबट किया। रिबट का मतलब होता है खंडन करना, रिफ्यूट करना, किसी बात के सामने काउंटर आर्ग्यूमेंट रखना। कह रहे इसने खंडन किया सारे क्रिटिसिज्म का, सारी आलोचना का चाइना की इस पॉलिसी के ऊपर। और कैसे किया? ऐसा कहते हुए, से करते हुए कि जो ये लगातार बदलने वाली डायनामिक जो जीरो कोविड अप्रोच है चाइना की, ये बनी हुई है आज भी। और क्या बनी हुई है? बहुत ही क्रूशियल। और कह रहा है जो रिपरकशंस होंगे, जो बैड कॉन्सिक्वेंसेज होंगे अपने गार्ड को लोअर करने के, अपने हथियारों को डाल देने के, कह रहा है वो कुड भी, वो हो सकते हैं बहुत ही डिजास्टर्स, बहुत ही क्लामिटस। डिजास्टर्स आप जानते हो ना, जिसमें डिजास्टर हो, तबाही भरा। और किन के लिए? 1.4 बिलियन लोगों के लिए, जिसमें शामिल है दो करोड़ सतासठ लाख जो ऐसे लोग जो 60 या 60 से ऊपर के भी हैं। सिंपल सेंटेंस है, स्ट्रक्चर समझ लें इसकी। अब थोड़ा सा म्यूजिक आ रहा होगा आपको पीछे बैकग्राउंड में, क्योंकि हमारे पड़ोस में बच्चे बच्चे हैं, पढ़ाई लिखाई तो करते नहीं है, सारा दिन म्यूजिक सुनते हैं, तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना है ना। शिन्हुआ न्यूज एजेंसी की वर्ब है रिबटेड, अप्रोच की वर्ब है रिमेन्स, रिपरकशंस की वर्ब है कुड बी। सेइंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन है। जब ये ऐसा कह रहे थे, रिबट कर रहे थे, तब वो ऐसा भी कह रहे थे, दोनों काम एक साथ हो रहे हैं। रिबट करना मतलब किसी चीज़ का खंडन करना, रिफ्यूट करना, एक अच्छा वर्ड है इसके लिए रिफ्यूट, ठीक है। रिपरकशंस आप देख चुके हो, bad consequences, reactions, ramifications, implications, किसी भी चीज़ के दुष्परिणाम। लोअर द गार्ड करने का मतलब होता है एहतियात को छोड़ देना, है ना, थोड़े ढिलाई ढिलाई बरतना, गार्ड को लोअर करना।
चलिए, कह रहा with those numbers it argued China's medical system would risk a collapse. कह रहा ऐसे नंबर्स के साथ में, इतने बड़े बड़े आंकड़ों के साथ में इसने ऐसा कहा, इसने ऐसा आर्ग्यू किया कि चाइना का जो सिस्टम है वो रिस्क करेगा, वो जोखिम उठाएगा एक कोलैप्स कर जाने का, ढह जाने का। तो इस न्यूज़ एजेंसी ने यही बोला कि 1.4 बिलियन लोग हैं, इतने लोग हैं जो भी 60 से ऊपर के हैं, अगर इनको कोविड हो गया पूरा सिस्टम हमारा जीरो जो है कोलैप्स कर जाएगा। इसलिए जीरो कोविड पॉलिसी बिल्कुल अच्छी पॉलिसी है चाइना के लिए। आई बात समझ में? चाइना का ऑफिशियल मीडिया ऐसे इसको डिफेंड कर रहा है। इट की वर्ब है आर्ग्यूड, मेडिकल सिस्टम की वर्ब है वुड रिस्क। रिस्क एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ के सामने जोखिम खड़ा करना, है ना। रिस्क एक ऐसी वर्ब है जिसके साथ में या तो नाउन आएगा या वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, ऑलरेडी आप जानते हो। जैसे passengers without mic mask may risk to get an infection. वो पैसेंजर्स जो बिना मास्क के हैं वो रिस्क कर सकते हैं, वो जोखिम ले सकते हैं या जोखिम उठाएंगे इन्फेक्शन को गेट करने का। अब ये रिस्क वर्ब है, may helping verb, risk main verb, तो यहाँ पे इन्फिनेटिव को यूज ना करें, चुपचाप यहाँ से टू को निकाल दो और गेट की जगह लिख दो गेटिंग। आगे बात समझ में? लेकिन अगर रिस्क के बाद में नाउन रखा हो तब पंगे नहीं लेने हैं। जैसे passengers without mask may may risk an infection, बिना मास्क के जो पैसेंजर है वो एक इन्फेक्शन का जोखिम ले सकते हैं, मतलब उनको जोखिम आ सकता है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे इन्फेक्शन लिखा हुआ है, नाउन है, इन्फेक्शनिंग मत करें ना, जो सीखा है उतना ही सीखो, है ना, ज़्यादा मत करना कि सर ने आईएनजी बताया था, आईएनजी वर्ब का होता है, नाउन रखा हुआ है तो पंगे नहीं लेने। चलो ये रिस्क वर्ब तो आपने सीख ली, आगे फिर से आएगी। अब आपसे क्वेश्चन ये है, ऐसी कम से कम 20 वर्ब्स मैंने आपको करवाई हैं, रिस्क की तरह ही वो बिहेव करती हैं, या तो नाउन लेंगी या वर्ब की आईएनजी फॉर्म लेंगी। सब लोग कोशिश करेंगे और मैक्सिमम वर्ड वर्ब्स को अभी दिमाग में रिवाइज करने की कोशिश करें। होता रहता है कॉन्सेप्ट, एक दो दिनों में फिर आ जाएगा। जिनको याद है सब लोग, सब लोग जो है कोशिश करें, दिमाग में रिवाइज करें, कमेंट्स में डालो, लिखने से आपको याद भी रहेगा। बढ़े आगे, कह रहा है Chinese officials point to Hong Kong's experience. China के ऑफिशियल पॉइंट टू करते हैं, इशारा करते हैं हांगकांग के एक्सपीरियंस पे। हुआ क्या हांगकांग में, क्या हुआ? कह रहा after two successful zero covid years that allowed for normalcy an Omicron outbreak this year led to 8000 deaths there. कह रहे दो कामयाब जीरो कोविड ईयर्स के बाद, दो ऐसे ईयर्स के बाद जहां पे जीरो इन्फेक्शन हुए थे हांगकांग में, कह रहे वो ईयर्स जिन्होंने अलाउ फॉर किया, जिन्होंने गुंजाइश बना दी नॉर्मलसी की। अलाउ फॉर करना मतलब किसी चीज़ की गुंजाइश को पैदा करना, किसी चीज़ की इजाज़त देना। कह रहे जिन्होंने सामान्य हालातों की गुंजाइश भी पैदा कर दी थी। कह रहा उसके बाद क्या हुआ, तीसरे साल जो ओमिक्रॉन आउटब्रेक आया, ओमिक्रॉन का जो फैलाव हुआ अचानक से, कह रहे इस साल तीसरे ईयर, दिस ईयर, ये लीड टू कर गया पास्ट टेंस में 8000 मौतों की तरफ। तो वो यही कह रहे हैं कि हांगकांग में भी ऐसा ही होता था, लेकिन उन्होंने जैसे ही थोड़ा सा नॉर्मल अपना रवैया अपनाया तो दो सालों के बाद, मतलब दो, दो बार के बाद तीसरी बार में वहाँ पे ओमिक्रॉन बहुत तेज़ी से फैला, 8000 मौतें भी हुई।
दैट की वर्ब है अलाउड फॉर, आउटब्रेक की वर्ब है लेड टू। आउटब्रेक मतलब सडन स्प्रेड, किसी भी चीज़ का सडन इरप्शन, तेज़ी से फैलना कहलाता है आउटब्रेक, अचानक से और तेज़ी से, समझ गए ना। और इसमें कुछ देखने वाला है नहीं। कह रहा है most were unvaccinated early elderly residents, ज़्यादातर जो 8000 डेथ्स थी वो ज़्यादातर जो थे उनमें से वो लोग थे अनवैक्सीनेटेड बड़े बूढ़े रेसिडेंट्स। एक तो बड़े बूढ़े 60 से ऊपर के, 70 से ऊपर के, दूसरा वैक्सीन नहीं लगवा रहे थे। मोस्ट की वर्ब है वर, मोस्ट बिना द के आया, इसका मतलब है ज़्यादातर, है ना, मोस्ट वर मतलब ज़्यादातर। एल्डरली वर्ड को नोट करें, इसका मतलब होता है उम्र दराज वाला, ओल्डर, एजिड, जिसकी उम्र ज़्यादा हो, कोई बड़ा बूढ़ा हो, उसको बोलते हैं एल्डरली। कह रहा Beijing now finds itself in a bind, कह रहा है अब चाइना अपने आप को एक धर्म संकट में फाइंड करता है। बाइंड, क्वेंड्री, डिलेमा, याद है ना वर्ड सारे, धर्म संकट। कह रहा है चाइना अब चा-, अब अपने आप को देखता है एक बाइंड में, यानी कि धर्म संकट में। वो धर्म संकट अभी आगे, अब, अभी जो आपको आगे बताएगा। बीजिंग की वो है फाइंड्स। कह रहा है opening up it is feared would mean many deaths among the elderly who have refuse to get vaccinated. कह रहा है अगर आप ओपनिंग अप अब कर दें, लॉकडाउन्स को हटा दें, लोगों को घर से बाहर आने दें, तो कह रहे ऐसा फियर है, ऐसा इट इज़ फियर्ड, ऐसा डर है कि ये चीज़ जो है ना ये मीन करेगी और क्या, बहुत सारी डेथ्स को, बहुत सारी मौतों को, और किन लोगों के बीच, उम्र दराज लोगों के बीच जो रिफ्यूज़ कर चुके हैं वैक्सीनेट होने से, वैक्सीन लगवाने से। तो चाइना के सामने ये धर्म संकट है। अगर अपना खोल दे लॉकडाउन वॉकडाउन, तो जितने भी बूढ़े लोग हैं जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई उनकी सबकी डेथ का खतरा चाइना के नाम पड़ेगा, है ना। ओपनिंग अप की वर्ब है वुड मीन, इट की वर्ब है इज फियर्ड, पैसिव वॉइस में, हु की वर्ब है हैव रिफ्यूज्ड, हु आया है एल्डरली के लिए, द एल्डरली मतलब सभी बड़े बूढ़े लोग। द प्लस में एडजेक्टिव है, कॉमन प्लूरल नाउन, याद है ना, the rich, the poor, the elderly. कह रहा है however experts say one major reason for vaccine hesitancy is the zero COVID strategy, with the wide perception that risk from vaccines outweigh the risk of catching COVID. कह रहा है हालांकि एक्सपर्ट्स ऐसा भी कहते हैं कि एक बड़ा रीजन जो है वैक्सीन को लेकर के डिफिडेंस का, हेजिटेंसी का, रिलक्टेंस का, अनविलिंगनेस का, वो है चाइना की जीरो कोविड पॉलिसी या स्ट्रेटजी। और कैसे है, इस हर तरफ फैले परसेप्शन के साथ, वाइड जो है दृष्टिकोण के साथ में, नज़रिए के साथ में, दैट वो ये कि जो जोखिम वैक्सीन से आते हैं, फ्रॉम वैक्सीन, वो जोखिम आउटवे करते हैं, बहुत डोमिनेट करते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं उन जोखिमों से जो है कोविड वायरस को कैच करने के।
तो एक्सपर्ट्स यही बता रहे हैं, जो लोग चाइना में वैक्सीन नहीं लगवा रहे उसकी रीज़न है चाइना की जीरो कोविड स्ट्रेटजी। इसकी वजह से लोगों में ऐसा डर बन गया है कि वैक्सीन से तो वायरस ही अच्छा, वैक्सीन तो वायरस से भी ज़्यादा खतरनाक है, तो क्यों वैक्सीन लगवाएँ। आई बात समझ में? एक्सपर्ट्स की वर्ब है से, वन मेजर रीजन की वर्ब है is. Hesitancy, reluctance, hesitation, diffidence, unwillingness, किसी काम के लिए आपका लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस या झिझक, है ना। परसेप्शन मतलब नजरिया, व्यू पॉइंट। रिस्क की वर्ब है आउट वे। आउट वे का मतलब होता है ज़्यादातर होना, ज़्यादा होना। ये आउट से बनने वाले कई सारे वर्ड्स हैं, दो तीन मैंने लिख दिए हैं, जैसे आउट रन, किसी से तेज़ दौड़ना, आउट रन करना। आउट वे, किसी से ज़्यादा होना वजन में, है ना, आउट वे करना। आउट स्मार्ट, किसी से ज़्यादा स्मार्ट होना। अरे बात समझ में? तो ये सब आउट से बनने वाले वर्ड्स हैं। जब आप आउट वे कर रहे हैं ना तो आपका वजन दूसरे वाले से ज़्यादा हो गया। जैसे चाइनीज़ लोगों को लगता है कि वैक्सीन का जो रिस्क है उसका वजन कोविड के रिस्क से बहुत ज़्यादा है, आउट वे। चलिए, कह रहा है zero covid in a sense has become a victim of its own success. कह रहा है जो जीरो कोविड पॉलिसी है एक तरीके से इन अ सेंस बन चुका है एक शिकार अपनी खुद की ही कामयाबी का। जीरो कोविड की वर्ब है हैज बिकम। कह रहा है politics is also as much a factor as public health. कह रहे राजनीति जो है ना, सियासत जो है, वो भी इतना ही बड़ा एक फैक्टर है जैसे कि पब्लिक की हेल्थ है। पब्लिक की हेल्थ जितनी ज़रूरी है उतनी ही पॉलिटिक्स भी ज़रूरी है, दोनों में कोई भी कमतर नहीं है। पॉलिटिक्स की वर्ब है इज। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अपने पढ़ते जा रहे हैं फ्लो में, पॉलिटिक्स नाम के वर्ड को देख करके कुछ ट्रिगर हुआ आपके मन में? भाई पॉलिटिक्स के पीछे तो एस आर है, वर्ब फिर भी सिंगुलर है, पॉलिटिक्स तो आर होना चाहिए ना, एस क्यों आर, इसके पीछे इस क्यों लगा हुआ इसके आगे? चलो, बहुत सारे ऐसे नाउन्स हैं जिनके पीछे एस आता है, लेकिन वो क्या होते हैं सर? वो होते हैं सिंगुलर। ऐसे सभी नाउन्स आपको कई बार मैं करवा चुका हूँ, एक बार खुद से सोचो, चार पाँच दस याद करो, फिर मैं उनकी लिस्ट आपको दिखा देता हूँ। चलो आ जाओ लिस्ट पे। ये सारे नाउन्स हैं, मोटे मोटे और भी होंगे, लेकिन जो आते हैं बार बार पेपर में वो मैंने आपको ग्रामर सीरीज में बेसिक्स में करवा चुका हूँ, वहीं से स्क्रीनशॉट लिया है, ठीक है। ये रिकेट्स, मम्स, मीजल्स, एड्स भी है। सारी बीमारियां जिनके पीछे एस आता है वो सिंगुलर होती हैं। सारे subjects mathematics, physics, social studies, electronics, है ना, सारे के सारे एस लगा हुआ पीछे, लेकिन सिंगुलर सब्जेक्ट हैं। जैसे पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स भी सिंगुलर सब्जेक्ट है। फिर कुछ गेम्स हैं, बिलियर्ड्स और ड्रॉट्स, पीछे एस लगा हुआ है, लेकिन ये गेम्स सिंगुलर हैं। We are billiards is being played, are being played नहीं, इज बीइंग प्लेड। वैसे न्यूज़ और पॉलिटिक्स, तो ये सात आठ दस जो है नाउन्स हैं, इनके पीछे एस आता है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, वर्ब हमेशा इनकी सिंगुलर रहेगी।
चलिए आगे बढ़े। आ, ये हमारी बेसिक ग्रामर का स्क्रीनशॉट है। अगर बेसिक ग्रामर आपने अभी भी नहीं की है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाके पूरी कर लो। वही चीज़ है जो आप पेड कोर्स में कहीं और से करने वाले थे। जब पूरी कर लोगे तो पढ़ने का मजा आएगा और हर चीज़ आपके साथ जब रिवाइज करूंगा तो आपको समझ में भी आएगी। बेसिक ग्रामर चैनल के होम पेज पे रखी हुई है, complete English grammar for all competitive exams. इस प्लेलिस्ट को चलाना शुरू करो, यहाँ से आपकी हो जाएगी। चलो आगे बढ़े। कह रहा है for two years China's government has hailed its model as a contrast to the West, which saw high deaths and continues to tell its population that COVID is a dangerous disease that requires everyone to be hospitalized. कह रहे दो सालों से चाइना क्या गलती कर रहा है भाई? कह रहे फॉर टू इयर्स चाइना की सरकार ने हेल किया है। हेल करने का मतलब होता है प्रशंसा करना। चाइना की सरकार जो है गाने गा रही है, हेल कर रही है अपने इस मॉडल के, इस जो है सिस्टम के इनके, और किसके बिल्कुल उल्टा, बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट में, बिल्कुल उल्टे में वेस्ट के, यानी पश्चिमी देशों के। अब कौन सा वेस्ट है? जिसने देखा है हाई डेथ्स को, जिसने देखा है बहुत सारी जो है मौतों को। और कह रहे हैं यही चाइनीज गवर्नमेंट जो हेल कर चुकी है ना अपने मॉडल को, ये आज भी कंटिन्यू करती है, ये आज भी जारी है अपनी पॉपुलेशन को ये बताना दैट वो ये कि कोविड एक खतरनाक बीमारी है और जिसके लिए ज़रूरत होती है हर एक आदमी को हॉस्पिटलाइज्ड होने की। आया बात समझ में? दो सालों से चाइना ऐसे सबके मन में डर बिठा के बैठा है जीरो कोविड पॉलिसी को अंजाम देने के लिए। गवर्नमेंट की वर्ब है हैज हेल्ड, गवर्नमेंट की दूसरी वर्ब है कंटिन्यूज, विच की वर्ब है सॉ। अच्छा, कोविड की वर्ब है इज, दैट की वर्ब है रिक्वायर्स, दैट आया डिसीज के लिए, और इसमें कुछ देखने वाला है नहीं। वेस्ट एक इमेजिनरी लोकेशन है, इमेजिनरी लोकेशन हमेशा अपने आगे द को लेगी। The L A C, the L O C, the northern hemisphere, आ रही है समझ में? The north pole, the equator, the cap, the tropic of Capricorn, है ना। तो ये सारे जो इमेजिनरी लोकेशंस हैं, बॉर्डर्स हैं, इनके आगे हमेशा द को लगाते हैं, तो द वेस्ट। चलो, आ, कह रहा है changing course now would not suit that narrative, particularly with President Xi framing China's COVID response as one of his big legacies. कह रहा है रास्ते को बदल देना, चेंज कर देना कोर्स को, कह रहा है नहीं सूट करेगा, नहीं ठीक लगेगा इस नैरेटिव को, इस कहानी को जिसको चाइना ने बिल्ड किया है, खास करके किसके साथ में, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के फ्रेम कर देने के साथ में ही, दिखा देने के साथ ही, डिमॉन्स्ट्रेट कर देने के साथ ही चाइना का जो कोविड रिस्पॉन्स है उसको कैसे डिमॉन्स्ट्रेट किया, अपनी बड़ी लेगेसीज में से, विरासत में से एक चीज़ के तौर पे। तो जिनपिंग क्या बोलते हैं कि देखो कोविड से बचने का कैसा फॉर्मूला मैंने चाइना में दिया, सारी दुनिया में लोग मरे, चाइना में नहीं मरे, तो अपनी विरासत का हिस्सा बना दिया है इस मॉडल को चाइना ने। अब रास्ता बदलना बहुत मुश्किल होगा इस वक्त आकर के। तो ये धर्म संकट है चाइना के सामने। चेंजिंग की वर्ब है वुड नॉट सूट, नैरेटिव मतलब समझ गए ना, प्रोपेगेंडा, कहानी, स्टोरी। कोर्स का मतलब होता है रास्ता।
कह रहा है लेगेसी मतलब विरासत। कह रहा है continuing on the current path however will bring rising economic and social cost. कह रहा है लेकिन कंटिन्यू करना करंट पाथ पे हाउएवर ब्रिंग करेगा, हालांकि लेकर के आएगा बढ़ती हुई आर्थिक और सामाजिक कीमतों को। तो अगर छोड़ा इस रास्ते को तो सब जो है हंसी उड़ाएंगे, और इस रास्ते पे चलते रहे तो लोग जो है सामाजिक और आर्थिक तौर पे चाइना के परेशान हो जाएंगे। तो ये है धर्म संकट। कंटिन्यूइंग की वर्ब है विल ब्रिंग। अगेन जीरंड की वर्ब है, जीरंड हमेशा सिंगुलर वर्ब को लेता है, है ना। कह रहा है rather than trumpet zero Covid and criticise living with the virus as irresponsible, China would be better served looking at the examples of countries that have successfully opened up and followed the science, as in Singapore, which aggressively vaccinated its population and intense incentivized it to do so by setting a timetable for opening. कह रहा है बजाय ट्रम्पेट करने के, ट्रम्पेट करना वही होता है किसी चीज़ की प्रशंसा करना, किसी चीज़ की प्रेज करना, हेल करना। कह रहा है बजाय बिगुल बजाने के, ट्रम्पेट का मतलब होता है बिगुल बजाना, है ना। तो कह रहा है बजाय बिगुल बजाने के, जोर जोर से एडवर्टाइजिंग करने के अपनी जीरो कोविड पॉलिसी को, और क्रिटिसाइज करने के वायरस के साथ में रहने वाली आइडियोलॉजी को कि हम वायरस अब साथ में जिएंगे, है ना, दोनों को जीना है थोड़ा एडजस्ट करके। कह रहे बजाय अपनी जीरो कोविड पॉलिसी के गाने गाने के और क्रिटिसाइज करने के लिविंग विद वायरस की थ्योरी को इररिस्पॉन्सिबल के तौर पे, समझ गए। कह रहे इन दोनों चीज़ों के बजाय चाइना जो है ना वो बेटर सर्व्ड होगा, चाइना को ज़्यादा हेल्प मिलेगी, बेटर सर्व सर्विस मिलेगी अगर वो लुक एट करता है, देखता है एग्जाम्पल्स पे, उदाहरणों पे उन कंट्रीज़ के जिन्होंने सक्सेसफुली ओपन अप कर दिया है, लॉकडाउन हटा दिए हैं और साथ में फॉलो किया है साइंस को। जैसे कि ये हुआ है सिंगापुर में, जिसने बहुत ही आक्रामक तौर पे एग्रेसिवली वैक्सीनेट किया इसकी पॉपुलेशन को, और ऐसा करने के लिए इंसेंटिवाइज भी किया, incentivise it to do so, ऐसा करने के लिए पॉपुलेशन को एनकरेज भी किया, और कैसे सेट करके एक टाइम टेबल को ओपनिंग की। तो सिंगापुर ने वेस्ट से बिल्कुल अलग काम किया है, लिविंग विद द वायरस जो है वो वेस्ट कर रहा है। कह रहा है बजाय वेस्ट को क्रिटिसाइज करने के चाइना अब क्या करे, अपना भी ना सुने, वेस्ट का भी ना सुने, सिंगापुर जैसी कंट्रीज को फॉलो करना शुरू कर दे। उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अपनी पॉपुलेशन को वैक्सीनेट करके ओपन अप कर दिया है, है ना। तो ये ऑप्शन है चाइना के पास अपना फेस सेविंग करने के लिए। चाइना की वर्ब है would be served, look at मतलब किसी चीज़ की तरफ देखना, दैट हैव की वर्ब है, दैट हैव मतलब दैट की वर्ब है हैव फॉलोड, विच की वर्ब है वैक्सीनेटेड, विच आया सिंगापुर के लिए प्रॉपर नाउन के लिए। विच की एक और वर्ब है इंसेंटिवाइज्ड, इंसेंटिवाइज का मतलब होता है इंसेंटिव देना, एनकरेज करना, रीइंफोर्स करना किसी चीज़ के लिए लोगों को, समझ गए ना, उत्साह देना।
और इसमें कुछ देखने वाला नहीं है, है ना। अ, हम्म, रादर देन का मतलब होता है बजाय, इसकी जगह इंस्टेड ऑफ भी आ सकता था, लेकिन इंस्टेड ऑफ आता तो यहाँ ट्रम्पेट नहीं ट्रम्पेटिंग लिखना पड़ता, और क्रिटिसाइज नहीं क्रिटिसाइजिंग लिखना पड़ता, है ना। रादर देन के बाद में वर्ब की बेस फॉर्म, इंस्टेड ऑफ के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म, मतलब दोनों का ही होता है बजाय। चलो कह रहा है otherwise as the continued suffering in Shanghai has shown the cure risk becoming worse than the disease. कह रहा नहीं तो लगातार बनी हुई जो सफरिंग है, जो प्लाइट है, जो दुर्दशा है, और कहाँ पे शंघाई में, कह रहा जैसा वो दिखा भी चुकी है हैज शॉन कि जो इलाज चाइना कर रहा है ना वो रिस्क कर रहा है, वो जोखिम कर रहा है बन जाने का और भी ख़राब इसी बीमारी से। तो चाइना का इलाज बीमारी से भी ख़राब है, जीरो कोविड पॉलिसी, ऐसा शंघाई को देखने से हमें पता लगता है। सफरिंग की वर्ब है शॉन, क्योर की वर्ब है रिस्क। क्योर का मतलब आप जानते हो ट्रीटमेंट, इलाज। इसके लिए वन वर्ड मैंने आपसे पूछा था, वन वर्ड होता है पेनेशिया, ठीक है, एलिक्सिर या पेनेक्शिया। पेनेशिया या एलिक्सिर मतलब रामबाण, सब चीज़ों का क्योर। रिस्क अगेन एक ऐसी वर्ब है जो अपने बाद या तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म लेगी या किसी नाउन को लेगी। ऊपर नाउन लिया था, यहाँ पे बिकमिंग नाम के चरण यानी आईएनजी फॉर्म को लिया है। चलिए यहीं रैपअप करेंगे सेशन को। इंटरेस्टिंग सेशन था, बहुत सारे कॉन्सेप्ट थे। इनफैक्ट कुछ कॉन्सेप्ट तो मुझे मिस करने पड़े क्योंकि वीडियो 40 मिनट से लंबी ना हो, है ना। आ जाओ अपने क्विज पे, 5 क्वेश्चंस हैं भाई। मच मैनी मैं आपको करवा चुका हूँ, मच मैनी मैंने आपको डिटेल में करवा दिया। खुद ही देख के बताओ जियो पॉलिटिक्स को गिन सकते हो या नहीं गिन सकते हो, और अगर गिन सकते हो या नहीं गिन सकते हो तो कौन सा चूज करोगे, मच मैनी, मैनी अ या मोस्ट को, ठीक है। यहाँ पे डालोगे फर्स्ट में। सेकंड में आपको देखना है जियो पॉलिटिक्स को कैसी वर्ब देनी है, सिंगुलर, प्लूरल, परफेक्ट टेंस में, पैसिव में, एक्टिव में, है ना। तो सारे वर्ड्स आप देख चुके हो। नाउन जिनके पीछे एस आता है कैसे वर्ब्स लेते हैं, जैसे कि पॉलिटिक्स है, जियो पॉलिटिक्स है, मैथमेटिक्स है, बिलियर्ड्स है, ड्रॉट्स है, याद है ना सारे नाउन्स। चलो थर्ड में आपसे पूछा है रिस्क नाम की वर्ब अपने बाद में किस तरह का नाउन या जेरंड लेगी। अभी अभी किया है, ताज़ा ताज़ा सबको याद होगा, थर्ड को बना दो। फोर्थ में आपसे इन चारों वर्ड्स का मीनिंग पूछा है, डिजास्ट्रस, बाइंड, हेजिटेंसी और रिपरकशंस। जिसको चारों मीनिंग पता है सही वर्ड को वो यहाँ लगा देगा। मीनिंग के हिसाब से सही वर्ड को चूज करना है, वो क्या आपका क्वेश्चन है। पांचवें में इट्स अपोस्ट्रोफी के बिना और साथ, इन दोनों में क्या फर्क होता है। अगेन कॉन्सेप्ट अच्छे से करवा चुका हूँ। अब एक काम करो, पांचों को पहले खुद से ट्राई दो और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आंसर्स रखे हैं, आंसर्स को हिंट के साथ में रखा है मैंने, जाके मैच करो, ठीक है। मेरे आंसर से आपका आंसर मैच होगा, कितने मार्क्स मिले जरूर से बताएं आउट ऑफ 5। कोर्सेज रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो अपनी ऐप से, ये नंबर है, इस पे व्हाट्सअप करें। राइटिंग स्किल्स, एसएससी और बैंकिंग तीनों कोर्स ऐप पे अभी अवेलेबल है। अ, अंटिल देन एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें सेशन को। Signing out.